यूं तो अकेले भी अक्सर गिर के संभल सकता हूँ मैं, तुम जो पकड़ लो हाथ मेरा। चलने लगा क्या साथियों? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आ गए हो सभी? उम्मीद है कि सब कुछ बढ़िया है, ठीक ठाक है और अच्छा दिख रहा है। आज एक नया टॉपिक होगा जिसका नाम है रेशनल नंबर, यानी परिमेय संख्या। और इस क्लास में जुड़ने वाले लगभग सब सीरियस सीखने वाले हैं, है ना, ऐसे मजाक करने वाले नहीं। तो क्या है कि ये जो टॉपिक है ना, हम बिल्कुल शून्य से स्टार्ट करेंगे, एकदम जीरो से। आपको पता है कि संख्या के बारे में हम आपको पढ़ा रहे हैं और उसमें आपने ये पढ़ लिया है क्या, रियल नंबर, इमेजिनरी नंबर, जिसको रियल नंबर को वास्तविक संख्या बोलते हैं, इमेजिनरी नंबर को आप बोलते हैं काल्पनिक संख्या, और एक इनकी दोनों का संयुक्त परिवार, इनको मिलने के बाद, इनका दोनों का संकरण कराने के बाद एक पैदावार हुई थी जिसका नाम था सम्मिश्र संख्या। क्या? सम्मिश्र संख्या। आ, मुझे हिंदी थोड़ा बोलना ही नहीं आ रहा है, कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है। इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको? कॉम्प्लेक्स नंबर, ये वाला सम्मिश्र संख्या, ठीक है, दोनों मिला करके मिक्सचर वाली, ये पढ़ लिया आपने। इसके बाद अगला जो भाग आता है वो आपका रियल नंबर का एक स्पेशल पार्ट है जिसको बोलते हैं रेशनल और इरेशनल नंबर। उसी रेशनल और इरेशनल नंबर के अंतर्गत ये सारी पूरी कहानी आती है और इनमें सब में पूरे ब्रह्मांड समाया हुआ है, होल नंबर, नेचुरल नंबर में, इनमें और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो उन सब की हम बात करने वाले हैं आज। आज जो मुख्य टॉपिक होगा हमारा दोनों, वो ये होगा, एक आपका ये रियल नंबर रेशनल है, एक इरेशनल, ये दोनों टॉपिक है, ठीक है। क्लास को पूरा अंत तक देखेंगे, अगर सीखना है तो बहुत मस्त तरीके से समझाएंगे, और बाकी भगवानी मालिक है जो नहीं देखते हैं। चलो, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। परिमेय संख्या की उत्पत्ति जो हुई थी वो कहाँ से हुई थी? अनुपात से हुई थी। अनुपात यानी रेशियो, ठीक है। Rational number are well related to the concept of fraction which represent ratio, यानी कोई भी संख्या जिसको हम भिन्न के रूप में बदल सकें या लिख सकें वो सभी परिमेय संख्याएं होती हैं। परिमेय संख्याओं में आपकी सभी वास्तविक संख्याएं शामिल होती हैं, वास्तविक संख्या यानी रियल नंबर। और अगर रियल नंबर शामिल है तो क्या कह सकते हो? क्या आप ऐसा कह सकते हो? नहीं, सॉरी, सभी वास्तविक संख्या आप नहीं कह सकते हो, क्योंकि वास्तविक संख्या का एक भाग और होता है। क्या होता है? इरेशनल, अपरिमेय संख्या। तो हम ये नहीं कह सकते कि सभी वास्तविक संख्या पर आ, ये होती है, परिमेय होती है, लेकिन हाँ सभी परिमेय संख्याएं जो है वास्तविक होती हैं, क्योंकि वास्तविक संख्याएं दो भाग में होती हैं, एक परिमेय होती है, एक अपरिमेय होती है, ठीक है। हाँ, लेकिन ये जरूर कह सकते हैं कि जो आपकी परिमेय संख्याएं हैं उनमें आपकी सभी पूर्ण संख्या यानी होल नंबर, प्राकृतिक संख्याएं, नेचुरल नंबर, और आपकी सम विषम भाज्य भाज्य, ये सारी संख्याएं सब परिमेय ही होती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें लिखी गई है जो मैंने आपको पहले शब्दों में बता दिया, वही सब लिखा है। परिमेय संख्या में एक विशेष स्पेशल एक कंडीशन है, इसमें कभी भी भिन्न के रूप में लिखी हुई संख्या में क्यू ज़ीरो नहीं हो सकता है। जैसे अगर मान लीजिए मैंने लिख दिया तीन बटा सात तो ये क्या है? एक परिमेय संख्या है। मैंने लिख दिया सात बटा आठ तो एक परिमेय संख्या है। बिल्कुल है जी, बिल्कुल है। मैंने लिख दिया आठ बटा ज़ीरो तो ये परिमेय संख्या नहीं है। क्यों? क्योंकि कहता है यहाँ पर देखो, क्यू क्या है? नॉन ज़ीरो इंटीजर। क्यू जो है वो नॉन ज़ीरो इंटीजर है। मतलब नॉन ज़ीरो इंटीजर का मतलब क्यू जो है वो ज़ीरो पूर्णांक नहीं होना चाहिए, समझा ना? क्यू कभी भी शून्य नहीं होना चाहिए। यानी एक ऐसी भिन्न जिसमें हम परिमेय संख्या की बात कर रहे हैं उसमें कभी भी क्या नहीं होना चाहिए, उसमें कभी भी मतलब क्यू ज़ीरो नहीं होना चाहिए। ठीक है, बात पक्की, आगे बढ़े। कोई डाउट ना किसी को? कोई डाउट होगा तो मुझे बता देना। चलो मस्त ज़बरदस्त, ठीक है। आगे परिमेय संख्याएँ कई तरह की होती हैं। अभी आपको थोड़ा सा कम बातें समझ में आ रही होंगी, अभी सब समझ में आएगा। आप ये समझ लो कोई भी संख्या जिसको हम भिन्न के रूप में लिख सकते हैं वो परिमेय संख्या होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने लिख दिया फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन आप कहोगे ये तो भिन्न के रूप में नहीं है, है। किसी भी संख्या में हम वन लिख सकते हैं नीचे, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये क्या है? भिन्न के रूप में आ गई। ये क्या है? परिमेय संख्या है। इस तरीके की कोई भी सिंपल सा नंबर मान लीजिए हमने लिख दिया 101, क्या है? ये परिमेय संख्या है। ठीक है, हाँ, इसको 101 बटा क्या लिख सकते हैं? एक लिख सकते हैं, समझा ना। दूसरा टाइप होता है जीरो, जो जीरो अपान वन का दूसरा रूप है। हाँ, शून्य क्या है? एक रेशनल नंबर है, यानी जीरो को हम लिख सकते हैं बच्चा जीरो अपान वन। क्या लिख सकते हैं? जीरो अपान वन। तो जीरो भी क्या है? एक परिमेय संख्या है। अगला आपका कहता है परिमेय संख्या का जो टाइप होता है बच्चा वो भिन्न के रूप में, यानी जो खुद एक फ्रैक्शन फॉर्म में है। जैसे मान लीजिए मैंने लिख दिया सात बटा तीन, ये क्या है? खुद से भिन्न रूप में दिया गया है, समझा ना। तीसरा टाइप का है जो वर्गमूल, मतलब जिस पे रूट या क्यूब का चिन्ह लगा हो। जैसे रूट या क्यूब के अगर चिन्ह के बारे में बात करें बच्चा, तो जैसे आपका अंडर रूट नौ हो गया, ये अगर वर्गमूल निकालोगे तो प्लस माइनस तीन आएगा। ये भी क्या है? एक परिमेय संख्या है। ये दोनों है वही सेम चीज, इंग्लिश हिंदी में है बस। अगर मैंने लिख दिया यहाँ पर घनमूल सत्ताईस, घनमूल के लिए यहाँ तीन लिखना जरूरी है, तो ये बराबर तीन आएगा। ये भी क्या है? एक परिमेय संख्या है। बात समझ रहे हो? यानी आप ये समझो कि उस नंबर के ऊपर कोई भी वर्गमूल, घनमूल, चार मूल, करड़ी का कोई भी चिन्ह लगा है, लेकिन फाइनल में उसको हल करके हम एक भिन्न पा सकें, एक फ्रैक्शन फॉर्म में उसका उत्तर पा सकें, तो वो परिमेय संख्या होगी। अगर ऐसा नहीं है तो परिमेय संख्या नहीं होगी। समझोगे तो सब समझ में आएगा। कोई डाउट है मैं फिर से बताऊंगा, बार बार बताऊंगा, हजार बार बताऊंगा, ठीक है। आओ आगे बात करते हैं। यहाँ पे देखना बच्चा पार्टी, जैसे देखो अगर मैंने कोई नंबर लिखा सिंपल सा, मान लो अंडर रूट सोलह, तो ये परिमेय संख्या है। तुम कहोगे हाँ है, क्योंकि इसका उत्तर प्लस माइनस चार आता है, है। लेकिन दूसरे रूप में अगर हम इसी सोलह को लिखें और यहाँ पर तीन घात लिखें, ये अब परिमेय संख्या नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें तीन तीन का कहीं भी जोड़ा नहीं बनेगा। अगर इसे हम दो दो के रूप में तोड़ेंगे बच्चा तो ये दो, ऐसे आपको पता है है ना? यहाँ पर हमने लगाया तीन घात, मतलब हमें तीन तीन के पेयर बना करके इनको आंसर करना होगा ऐसे। तो एक पेयर में से तीन तो निकल जाएगा बच्चा, तो ये दो हो जाएगा, और फिर ऐसे आप घनमूल का चिन्ह लगाओगे, यहाँ पे तीन लगाओगे और ये दो, ये आपका फाइनल में आंसर आएगा। क्यों? क्योंकि संख्या दो अंदर में फंस जा रही है, इसका जोड़ा नहीं बन रहा है। कितने का जोड़ा बनाना है? तीन तीन का बनाना है, क्योंकि यहाँ घात तीन दी गई थी। अगर कुछ नहीं दी गई है तो हमें दो दो का जोड़ा बनाते हैं, वर्गमूल मानते हैं, ये घनमूल का चिन्ह है, ठीक है। तो इस भूल में ना रहना कि अगर उस पर जो है रूट लगा है तो सब परिमेय संख्या होगी या सब नहीं होगी, दोनों हो सकता है। जैसे वक्त वक्त की बात है, टाइम टाइम की बात है, सिचुएशन की बात है, बस समझ बूझ के चलना। जैसे सोलह हो गया, अगर यहाँ चार घात लगा है तो ये परिमेय संख्या है। ये इसलिए है बच्चा क्योंकि सोलह को आप ऐसा लिख सकते हो, चार बार दो गुणे दो गुणे दो लिख सकते हो। तो मेरे भाई आप ऐसा जब लिख सकते हो इसको, तो इसके हम चार चार के जोड़े बना लेंगे। क्यों? क्योंकि हमारी यहाँ चार घात लगी थी, ठीक है बच्चा। तो चार घात लगी थी तो एक जोड़ा बाहर आ जाएगा, बस ये उत्तर हो जाएगा। ये चीज़ आप समझ रहे हो। अगर हम इसी में समझाने के लिए आपको सोलह को फिर से लिखें, यहाँ पर पाँच घात लगा दें, तो क्या ये परिमेय संख्या होगी? कभी भी नहीं होगी, क्योंकि इसको हम किसी भी रूप में ऐसा नहीं तोड़ सकते जिनके पाँच पाँच के जोड़े बन जाएं, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में ये परिमेय संख्या नहीं होगी। ये बात क्लियर हुई, समझ पाए? देखो अगला है, कोई संख्या अगर भिन्न के रूप में हो, माइनस हो, निगेटिव रूप में हो, ठीक है। क्या है बच्चा? कोई भी संख्या अगर माइनस है तो वो भी क्या हो सकती है? परिमेय संख्या हो सकती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कुछ भी नंबर ले लो, जैसे मान लो माइनस तीन बटा चार, माइनस में है भले, लेकिन ये क्या है? रेशनल नंबर है, क्योंकि माइनस तीन बटा चार जो है इसे हम पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, समझा ना। लेकिन अगर अंडर रूट तीन बटा चार है तो ये does not equal P upon Q, ये परिमेय संख्या नहीं है फिर। क्यों? क्योंकि जो रूट तीन है इसका, ये हल करने पर एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी, मतलब कोई एक ऐसी संख्या नहीं आएगी जो एक निश्चित नंबर पर जाके ख़त्म हो जाए, ठीक है। यानी कोई भी एक भिन्न का रूप नहीं लेगी वो आसानी से, समझ रहे हो। जैसे मान लीजिए इसके बारे में थोड़ा सा मैं और समझाऊंगा आपको, सिर्फ समझने वाली बात है यहाँ पे बस। जैसे मान लो मैंने लिखा जीरो पॉइंट तीन चार, तो बच्चा ये पता है कि दशमलव यहाँ पे ख़त्म हो जा रहा है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ चौंतीस बटा दस, इसमें कोई बुराई नहीं है, ठीक है। मैंने लिखा जीरो पॉइंट तीन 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 डॉट डॉट डॉट, हाँ, हमें ये दिख रहा है कि एक ही नंबर बार बार रिपीट हो रहा है, तो इसे हम ऐसा कर सकता हूँ जीरो पॉइंट तीन के ऊपर बार, इसको आप जानते हो फाइनल में तीन बटा नौ आता है, तुम्हें पता है, पढ़ाया हूँ ना बेसिक में, नहीं जानते हो तो इसके बारे में कमेंट करना कि बार वाला हल कैसे करते हैं, ठीक है, बताऊंगा। हाँ? समझ रहे हो ना मेरी बात, सबको क्लियर हो रही है ना, मस्त मजा आ रहा है ना। चलो आगे देखो, ये हो गया।
आगे क्या है इसमें देखो, अगर ये नंबर ऐसा हो, ऐसा हो, ये परिमेय संख्या है, बता रहा हूँ, ये सारी परिमेय संख्या है, ये भी है, ये भी है। ऐसी कंडीशन में बच्चा इनको हम ऐसा लिख सकता हूँ, ये भी क्या है, चौंतीस बटा नौ नौ आएगा फाइनल में हल करने पर, ये भी क्या है, एक परिमेय संख्या है। मेरी बातें समझना, अब इसको मिटाऊंगा नहीं आ, क्योंकि ये सारे टाइप आपको आने चाहिए, ज़रूरी है, इनका काम लगेगा। हाँ? ठीक है, तो ये पहला, दूसरा और तीसरा, चौथा बताने जा रहा हूँ, समझना जरा दिल थाम के। अगर कोई नंबर ऐसे है तीन चार दो एक सात पाँच चार तीन, हाँ तीन नहीं, मान लो कुछ नया नया आया, मान लो आठ आया, फिर नौ, ऐसे डॉट डॉट डॉट, तो ये अपरिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ डिफाइड नहीं हो रहा कि कुछ रिपीट हो रहा है टर्म या नहीं रिपीट हो रहा है, समझ रहे हो? सेम नंबर या एक निश्चित नंबर अगर रिपीट होता है तब भी वो परिमेय संख्या है, बट ये क्या होगा, ये ऐसी कंडीशन में परिमेय संख्या नहीं है। एक चीज़ और देखना, अगर कोई ऐसा नंबर है जीरो पॉइंट तीन चार एक दो पाँच, फिर तीन चार एक दो पाँच, ऐसे कंडीशन में अगर ये बार बार रिपीट हो रहा है, समझते चलना आगे, देखो मेरे में तो यहाँ जगह नहीं है, आ, मैं इनको थोड़ा और छोटा करके आपको समझाने की भरसक कोशिश करूँगा, समझना यहाँ पे दिख रहा है ना। अगर बच्चा ये भैया ऐफा जाए और तीन चार एक दो पाँच, फिर फिर तीन चार एक दो पाँच, ऐसे बार बार अगर रिपीट हो तो ये भी एक परिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक साफ साफ दिख रहा है कि एक निश्चित नंबर है जिसका नाम है तीन चार एक दो पाँच, ये बार बार रिपीट हो रहा है, इसके ऊपर पूरा का पूरा हम बार लगा देंगे। फाइनल में इसका आंसर तीन चार एक दो पाँच और इसके नीचे पाँच बार नौ लगा देंगे, ये हो जाएगा आंसर, इसमें कोई दिक्कत नहीं, परिमेय संख्या हो जाएगा। समझ रहे हो ना? हाँ, यहाँ नीचे दशमलव नहीं लगेगा, फाइनल में जो लिखते हैं यहाँ दशमलव नहीं लगाते हैं। आ, हाँ सही है, ओके, ये ठीक है, क्लियर, नो डाउट। तो ये चीज़ें आप समझ के चलो, ये सभी क्या है भैया, परिमेय संख्या है, ठीक है ना भैया बाबू, ये परिमेय संख्या नहीं है। वैसे अभी इसमें बहुत कुछ है, देखो परिमेय परिमेय संख्या को अगर हम विस्तार से पढ़ाएं तो इसमें कई क्लास हो जाएंगी आपकी दस दस मिनट की, क्योंकि बहुत ही अच्छा टॉपिक है। कोई भी परीक्षा देते हो, चाहे आप ssc दे रहे हो, रेलवे का दे रहे हो, या ग्रुप डी दे रहे हो, यूपीएससी दे रहे हो, DELED बीएड के स्टूडेंट हो, हाई स्कूल इंटर के बच्चे हो, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, लाइफ में कभी साथ नहीं छोड़ता है, हर जगह रहता है, ठीक है। तो ये इसके अलावा नीचे दशमलव वाला था जो सिंपल एक ही किसी भी नंबर में डेसिमल लगा हो, इसके बारे में चर्चा करूंगा और सबके बारे में अगली क्लास में, क्योंकि ये क्लास हमारी लंबी हो रही है। हमारे वायदे के मुताबिक ये क्लास 10 से 15 मिनट के बीच में होती है। आज के लिए इतना ही, सभी को दिल से थैंक यू. लेकिन हाँ, अगली क्लास में ज़रूर आना जिससे आपको बातें क्लियर हो। और आज का यक्ष प्रश्न लेते जाओ इनाम वाला, आपको पता है कि इस सीरीज में इनाम मिलेगा लास्ट में पाँच हज़ार रुपये तक, है ना। तो जवाब देना, क्या शून्य परिमेय संख्या है? नहीं।
दिल से धन्यवाद। अगली क्लास का इंतजार करना अगली सुबह पाँच बजे से। और हाँ, पूरा क्लास को देखा करिए। रिक्वेस्ट है आपसे, क्लास को लाइक शेयर जरूर करें, अपने दोस्तों को भेज दें सबको।